जय हिंद साथियों, स्वागत है आपको हमारे चैनल Pcs Darpan पे। आज का जो सेशन देख रहे हैं दोस्तों, यह Rukmini Parkashan का बिहार विद्यालय परीक्षा समिति वॉल्यूम 1 D.El.Ed Entrance Exam का हम लोग ने सेट प्रैक्टिस कर रहा था, जो प्रीवियस ईयर का था। इस बार जो है ये तीसरा सेट है दोस्तों प्रीवियस ईयर का। ये कब पूछा गया तो 10/6/2023 में पूछा गया, ठीक है ना। पहला शिफ्ट का क्वेश्चन है हमारे पास D.El.Ed वाला। तो आइए इसका संयुक्त प्रवेश परीक्षा 2024 का हम लोग करते हैं। उसके बाद सेट प्रैक्टिस 17 रहेगा, वो भी हम लोग करेंगे विथ फुल डिस्कशन के साथ। तो आप हमारे चैनल पर नए दोस्तों सब्सक्राइब कर लीजिएगा ताकि नेक्स्ट वाला वीडियो सबसे पहले आप तक पहुंचेगा। देख सकते हैं यहाँ पे 10/6/2023 का फर्स्ट शिफ्ट का क्वेश्चन है। पहला आता है इंग्लिश हम लोग का। आइए इंग्लिश का डिस्कशन किया जाए और अपना स्कोर कमेंट सेक्शन में जरूर बताइएगा। देखिए दोस्तों इंग्लिश में क्या है पहला question, a sentence has been given in active voice. Active voice में सेंटेंस दिया हुआ है, कौन सा यह है लव योर कंट्री। इसको पैसिव में चेंज करना हमें है ना, तो इसका क्या हो जाएगा बताइए, लव योर कंट्री। इसका राइट आंसर क्या होगा, your country should be loved. तो राइट आंसर इसका डी हो जाएगा, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं हम लोग। इसमें फिल इन द ब्लैंक्स भरना है दोस्तों। Complete sentence with the most suitable choice device. There are other factors that could lead to violence besides video games. Dash poor mental health could cause violent behavior. इसका राइट आंसर क्या होगा? इसका राइट आंसर होगा फॉर इंस्टेंस, है ना। रिक्त स्थान पे क्या होगा दोस्तों, इंस्टेंस होगा। इंस्टेंस इसमें जो हम लोग ने क्या करा, ऐड करा है। हाउएवर पता है ना दोस्तों ये क्या चीज़ के लिए होता है, हाउएवर जो होता है विरोधाभासी के लिए होता है ना। और एडिशन क्या चीज़ के लिए होता है, तो एडिशन आपको बता दें अतिरिक्त के अलावा के लिए यह यूज़ किया जाता है। और सो यह कंक्लूजन शब्द है। सो क्या है दोस्तों, यह कंक्लूजन है जिसका हम लोग प्रयोग क्या करते हैं दोस्तों, निष्कर्षण, निष्कर्ष निकालने के लिए करते हैं ना, निष्कर्ष निकालने के लिए सो का। अगला है fill the blank with the correct option. Nothing but huts dash there. Right answer क्या होगा, इज होगा। Nothing but huts is there, तो राइट आंसर सी हो जाएगा इसका। अगला देखिए, Select the most appropriate option to change the sentence from the direct speech to indirect speech. Narration दिया हुआ है, सेंटेंस क्या है, Nishi said the exam is very difficult. नी अब यहाँ पे बनाया गया है दोस्तों इनडायरेक्ट में, Nishi told that dash very difficult. Right answer क्या होगा, the exam was, the exam was very difficult, है ना, इज है तो पास्ट में इसे ले गया गया है। अगला क्वेश्चन देखिए, identify the tense used in bold phrase. तो क्या है, the weatherman forecasted that it's going to rain. Right answer क्या होगा, इसका राइट आंसर होगा option C, future indefinite tense है, फ्यूचर इंडेफिनिट टेंस है। अगला देखिए, select the alternative which best express the meaning of the item या फ्रेजेस के। Lend an ear, lend an ear का क्या होता है, इसका मतलब होता है दोस्तों लेंड एन ईयर का ध्यान से सुनना। तो इसका आइटम्स क्या बनेंगे, इसका आइटम बनेगा रिक्वेस्ट टू लिसन अटेंटिवली। तो राइट आंसर सी हो जाएगा। अगला क्वेश्चन देखिए, select the most appropriate option to change the sentence from direct to indirect. यहाँ पे भी नरेशन सेंटेंस है, Heera said I will come tomorrow. तो यहाँ से बनाया गया है Heera told that dash come, Heera told that dash come the dash. यहाँ पे क्या होगा दोस्तों, यहाँ पे होगा ही वुड नेक्स्ट डे, यानी Heera told that he would, he यहाँ पे फर्स्ट पर्सन है इसके कारण यह सब्जेक्ट के अनुसार लगता है, तो हीरा पर्सन है तो इसलिए ही यूज किया गया है, वो भी नहीं तो मेल है इस कारण यहाँ पे ही यूज किया गया है। और विल का वुड में चेंज हो जाता है और टुमारो को द नेक्स्ट डे लिखा जाता है, नेक्स्ट डे लिखा जाता है, ठीक है। तो राइट आंसर डी हो जाएगा। अगला देखिए, pick out the non finite verb in the given sentences. आपको मैंने पहले ही इससे पहले सेट में बताया था कि नॉन फाइनाइट कितने भेद होते हैं, तीन होते हैं। कौन कौन होता है, एक इनफाइनाइट होता है जिसमें टू प्लस वी वन का यूज होता है, एक होता है जीरंड होता है जिसमें वी फोर का यूज होता है, और एक होता है पार्टिसिपल, है ना। तो इसमें बताना है sentence that is something to remember, इसमें कौन सा नॉन फाइनाइट वर्ब्स है, कौन होगा इसमें, रिमेम्बर होगा। तो राइट आंसर क्या हो जाएगा, सी, क्योंकि टू प्लस वी वन यहाँ पे नॉन फाइनाइट वर्ब है।
Find the most suitable choosive device from the following sentences. क्या है? Amira left the class early dash she did not want to queue up to buy food at the cafe later. तो क्या होगा दोस्तों? यहाँ पे होगा एज, इजली एज है ना, तो राइट आंसर इसका सी हो जाएगा एज। अगला देखिए, complete the sentence using appropriate option. Rohan dash is the dash is the movie before had the review. तो यहाँ पे क्या होगा? Had watched the movie before he read the review. Right answer B है। Select the alternative which best express the meaning of the item phrases. A close shave, a close shave का मतलब क्या होता है? बाल बाल बचना, है ना, बाल बाल बचना। तो इसका क्या हो जाएगा? नैरो एस्केप, इसका भी मतलब होता है बाल बाल बचना। तो राइट आंसर इसका बी हो जाएगा। Fill up the blank with the correct option. He was going dash the station. इसका राइट आंसर टूवर्ड्स होगा। He was going towards the station, क्योंकि हमारा यहाँ पे टू जो है गोइंग टूवर्ड्स जो है गोइंग कैसा है वर्ब दोस्तों, तो यह भी फोर यहाँ पे है, पास्ट टेंस में यूज किया गया है, और टूवर्ड्स जो सिर्फ दिशा को इंडिकेट करता है, इस कारण यहाँ पे टूवर्ड्स लगाया गया है। अगला देखिए, choose the correctly punctuation statements. Statement देखते हैं हम लोग क्या है और इसमें पंक्चुएशन मार्क लगाना है। Yesterday I meet a ten year old boy, ये राइट आंसर है दोस्तों, ए होगा। द सिंबल इज कॉल्ड, इस सिंबल को हम लोग क्या कहते हैं, तो इसे कहते हैं हम लोग दोस्तों सेमी कोलन, है ना। तो राइट आंसर इसका हो जाएगा डी, सेमी कोलन हो जाएगा। अगला आते हैं, और इसे क्या कहते हैं दोस्तों, इस वाले को जो वो तो सेमी कोलन था, और इस ये जो दोनों रहे पॉइंट इसे क्लोन कहते हैं ना। आइए नेक्स्ट हम लोग क्वेश्चन देखते हैं। Fill the blank with the correct option. I wish I dash a king, I wish I dash a king, I were a king. Right answer D होगा। Pick out the non finite verbs with the in the sentence given below. Sentence कौन है देखिए, she is really good at confusing people. क्या होगा राइट आंसर? राइट आंसर हो जाएगा confusing. V one plus I N G लगा हुआ है। Fill the blank with the correct option. Sanoj will return dash a week.
Within a week. तो राइट आंसर इसका हो जाएगा डी, डी राइट आंसर है। अगला क्वेश्चन है select the alternative which the best express the meaning of idiom या फ्रेजेस के बारे में। कॉल आउट, इसका आइडम्स क्या होगा दोस्तों? कॉल आउट का मतलब होता है किसी, किसी का नाम बोलकर पुकारना, है ना, बुलाना यानी, तो इसका क्या हो जाएगा? टू शाउट होगा। तो राइट आंसर डी हो जाएगा। Choose the correct phrase from the given option of the make conditional sentence. Dash you admit to crime if you didn't commit it. इसका राइट आंसर क्या होगा? राइट आंसर होगा इसका would. Would you admit to crime if you didn't commit it. अगला क्वेश्चन देखिए, choose the correct phrase from the given option and make conditional sentence. I could marry her if I dash to, I wanted to. तो राइट आंसर क्या हो जाएगा? ऑप्शन ए। अब आते हैं दोस्तों मैथ्स। पहला क्या आता है मैथ्स में? पहला है समीकरण दिया हुआ है, इसका समुच्चय कौन सा होगा यह बताना है हमें, है ना। क्या दिया है? X square is equal four. तो एक्स इज इक्वल क्या हो जाएगा दोस्तों? स्क्वायर है तो इधर रूट ओवर में आ जाएगा, है ना, four root over plus minus होता है ना, तो इसका वैल्यू हो जाता है टू प्लस माइनस। तो राइट आंसर इसका क्या हो जाएगा दोस्तों? प्लस और माइनस, यानी कि राइट आंसर ए हो जाएगा। ऑप्शन ट्वेंटी वन का राइट आंसर ए है। अगला देखिए, वह छोटी से छोटी अभाज्य संख्या, वह छोटी अभाज्य और सबसे छोटी भाज्य संख्या का गुणनफल क्या हो जाए? तो सबसे छोटी अभाज्य दो है जो स्वयं से लगेगी और एक से, और सबसे छोटी भाज्य कौन है? तो चार है जो दो से भी लगेगी, एक से भी लगेगी, चार से भी लगेगी, है ना। तो इस दोनों का मल्टीप्लिकेशन कितना आएगा दोस्तों? एट। तो राइट आंसर बी हो जाएगा इसका, है ना। अगला देखिए, वह बहुपद जिसके मूल का योग जीरो तथा एक मूल तीन हो, तो वह बहुपद क्या होगा? वह बहुपद जो होगा एक्स स्क्वायर माइनस नाइन होगा। तो राइट आंसर इसका क्या हो जाएगा? बी होगा, है ना। और बी कैसे निकाले हैं तो ये भी आपको बता दें दोस्तों। सपोज करिए मूलों का योग क्या होता है? अल्फा प्लस बीटा होता है, हमने जीरो लिया, ठीक, और अल्फा कितना हो गया? तीन है यहाँ पे। हम सपोज करें हैं तो three plus beta is equal zero है, यानी बीटा इज इक्वल कितना आ जाएगा? Minus three. जब माइनस थ्री आ गया हमारा बीटा, तो यहाँ से हम लोग अल्फा नहीं फाइंड कर लेंगे, तो अल्फा मेरा माइनस नाइन आएगा, तो इसलिए राइट आंसर बी हो जाएगा इसका। अगला देखते हैं हम लोग, और द्विघात समीकरण क्या होता है, तो इसका होता है एक्स स्क्वायर माइनस मूलों का योग प्लस मूलों का गुणनफल होता है, ठीक है। अगला क्वेश्चन है कि एक तार की त्रिज्या एक तिहाई तक कम हो जाता है, यदि आयतन समान रहता है तो लंबाई कितनी बन जाएगी, नौ गुनी हो जाएगी, है ना। राइट आंसर ये है। दिए गए आंकड़े इसका बहुलक छः है तो x का हमें वैल्यू फाइंड करना है। x का वैल्यू कैसे फाइंड करेंगे, बहुलक दिया हुआ है छः, बहुलक यानी सबसे ज़्यादा बार आने वाली संख्या को बहुलक कहते हैं। तो कितना, एक दो, दो ही टाइम आए हुए, दो टाइम तो एट भी आए हुए, तो इसलिए बहु मेरा जो x का वैल्यू होगा वो भी छः हो ही होगा, क्योंकि कम से कम ज़्यादा बार आना चाहिए उसी को बहुलक कहते हैं। तो राइट आंसर डी हो जाएगा इसका। बहुपद two x square minus five x plus तीन इज इक्वल जीरो, तो मूलों का योगफल और गुणनफल का अनुपात क्या होगा, है ना, इसमें बताना है। इसका राइट आंसर क्या होगा दोस्तों, इसका राइट आंसर होगा, राइट आंसर ऑप्शन सी हो जाएगा, है ना, थ्री इज टू फाइव हो जाएगा इसका, थ्री इज टू फाइव, माफ कीजिएगा दोस्तों फाइव इज टू थ्री होगा, थ्री इज टू फाइव नहीं, हमने अपोजिट बताया आपको। मूलों का योगफल क्या होता है, मूलों का योगफल माइनस बी बाई ए होता है, और मूलों का गुणनफल क्या होता है, तो सी बाई ए होता है। और हमारे पास यहाँ पे बहुपद दिया हुई है, माइनस बी बाई ए देख लेते हैं, माइनस बी यानी five minus five by A two, और गुणनफल हमारा क्या होता है सी बाई ए, सी कितना है थ्री और ए कितना है टू, है ना। इसे हम लोग क्रॉस करेंगे दोस्तों रेशियो में, तो फाइव बाई टू और यहाँ पे टू बाई थ्री है ना, तो ये कट गया, यानी हमारा आया फाइव इज टू थ्री, तो राइट आंसर इसका बी हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है कि tan थीटा बटा sec theta minus one plus tan theta by sec theta plus one यह किसके बराबर होगा, तो इसे सॉल्व कीजिए दोस्तों, इसका सॉल्व राइट आंसर हो जाएगा टू कॉसेक थीटा, है ना। अगला आते हैं, किसी आवृत्ति वितरण का माध्य अट्ठाईस है तथा बहुलक सोलह है, तो माध्यक निकालना है। इसका फॉर्मूला होता है दोस्तों मोड इज इक्वल यानी बहुलक इज इक्वल होता है three into median, three into median minus two mean, है ना। तो ये होता है दोस्तों, इससे आप सॉल्व कर सकते हैं, यानी बहुलक बराबर तीन गुने माध्यक माइनस टू गुने माध्य होता है। तो इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा, देखिए सोलह इज इक्वल तीन गुने माध्यक, माध्यक तो दिया नहीं है तो एक्स रख लीजिए, माइनस टू गुने माध्य अट्ठाईस दिया हुआ है, तो इससे एक्स का वैल्यू आ जाएगा हमारा ट्वेंटी फोर। तो राइट आंसर क्या हो जाएगा ट्वेंटी फोर डी। यदि किसी त्रिभुज का कोण दो तीन चार के अनुपात में है तो त्रिभुज के तीनों कोण क्या क्या होंगे, तीनों का सम होता है दोस्तों कितना पता ही है वन एटी, तीनों का ऐड कीजिए कितना आ जाएगा चार तीन सात दो नौ, यानी नाइन एक्स, यानी एक्स का वैल्यू ट्वेंटी, तो ट्वेंटी से इंक्लूड कर सकते हैं, ट्वेंटी टू जा ट्वेंटी टू जा फोर्टी, ट्वेंटी थ्री जा सिक्सटी, ट्वेंटी फोर जा एट्टी, तो राइट आंसर डी आ जाएगा इसका।
अगला है, यदि four sine theta square minus four sine theta plus one is equal zero, Q का वैल्यू बताना है। इसमें क्यू का वैल्यू क्या होगा, सॉल्व कीजिए। राइट आंसर क्या होगा, इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए, तीस डिग्री होगा, ठीक है। अगला देखिए, यदि समकोण एक दूसरे के समान हो, यदि समकोण एक दूसरे के समान हो तो इसे किस रूप में कहा जाता है? इसे किस रूप में कहा जाएगा? एक अभिधारण के रूप में कहा जाएगा, एक अभिधारणा के रूप में कहा जाएगा। तो राइट आंसर इसका डी होगा। ऐसे स्टेटमेंट ही इसका याद रखना होगा। पाँच सेंटीमीटर त्रिज्या वाले एक वृत्त के केंद्र ओ से तेरह सेंटीमीटर दूरी पर स्थित एक बिंदु पी से स्पर्श रेखाएं युग्म खींचे जो चतुर्भुज पी क्यू आर, पी है यहाँ पे, ओ है, क्यू आर यानी एक और स्पर्श रेखाएं हैं, तो इसका क्षेत्रफल फाइंड करना है दोस्तों हम। तो इसका क्षेत्रफल निकालने के लिए एक का निकाल लीजिए, फिर इसका निकाल लीजिए, क्योंकि आपके पास रेडियस दिया हुआ है, रेडियस पाँच है और ये इसकी जो दूरी है यह तेरह दिया है, तो पाइथागोरस प्रमेय से ये निकल जाएगा दोस्तों। जब ये भी निकल जाएगा तो इसका क्या दोस्तों, वन बाई टू आधार गुने ऊंचाई बोलते हैं। तो जब हाइट निकल जाएगा वहाँ से आधार गुने ऊंचाई दोनों से मल्टीप्लाई करके हम लोग निकाल सकते हैं। तो इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा, सिक्सटी सेंटीमीटर स्क्वायर, बी हो जाएगा। कोई व्यक्ति दस रुपये प्रति शेयर की दर से कुछ शेयर खरीदता है जिससे वर्ष के अंत में आठ प्रतिशत लाभांश मिलता है। यदि कुल लाभांश तीन सौ रुपया हो तो उसे कितने शेयर खरीदें? तो कितना शेयर खरीदेंगे हम लोग, तीन सौ पचहत्तर। तो राइट आंसर सी हो जाएगा इसका। बिंदु ए दिया है, बिंदु बी और बिंदु सी, यह त्रिभुज का क्षेत्रफल क्या होगा? तो यहाँ से निकालने का इसका फॉर्मूला होता है दोस्तों, फॉर्मूला आपको बताते हैं। One by two x one y two minus y three plus x two y three minus y one x three y one minus y two, इससे आप लोग फाइंड कर सकते हैं। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा चौंतीस का बी होगा, आठ वर्ग इकाई होगा, राइट आंसर बी है। बिंदु माइनस तीन और चार किस चतुर्थांश में पड़ेगा, कौन से में पड़ेगा? यहाँ पे हम लोग बनाते हैं इसको फर्स्ट, इसको सेकंड, इसको थर्ड और इससे फोर्थ कहते हैं ना। तो ये माइनस और प्लस हमारा तो माइनस जो है इस, इस वाले पे आएगा एक्स एक्सिस पे, माइनस और प्लस, प्लस यानी इस वाले पे, तो हमारा दो चतुर्थांश में बनेगा ना। तो राइट आंसर क्या हो जाएगा, द्वितीय, ऑप्शन ए हो जाएगा इसका पैंतीस का। अगला देखिए, Six tan square theta minus six by cos square theta का मान क्या होगा? मान क्या होगा दोस्तों इसका? माइनस छः होगा, है ना। अगला है, सबसे छोटी अभाज्य संख्या और सबसे छोटी यौगिक संख्या का महत्तम समापवर्तक कितना होगा? कितना होगा दोस्तों? दो होगा। दो क्यों होगा? तो सबसे अभाज्य छोटी संख्या दो है और सबसे छोटी यौगिक संख्या जो है वो चार है, तो इस दोनों का एच सी एफ दो ही ना होगा, इसलिए राइट आंसर सी है। अगला है cot theta by cot theta minus cot three theta plus tan theta by tan theta minus three tan theta का मान कितना होगा? इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा? एक होगा। राइट आंसर सी है एक। दो परिमेय संख्याओं का महत्तम समापवर्तक लघुत्तम समापवर्तक बराबर है तो संख्याएं अवश्य क्या होंगी? तो संख्याएं अवश्य ही समान होंगी। राइट आंसर ए होगा। अगला है, यदि बहुलक माइनस माध्यक इज इक्वल बारह तो माध्यक माइनस माध्य कितना होगा? इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा? छः होगा, है ना। राइट आंसर ए होगा। दिए गए यदि धन की मात्रा, यदि घन का मात्रा जो है सत्रह सौ अट्ठाईस है सेंटीमीटर क्यूब, तो इसका किनारा की लंबाई क्या होगी? घन का क्या होता है दोस्तों? आयतन होता है साइड क्यूब, है ना। तो साइड पूरा दे रखा है दोस्तों सत्रह सौ अट्ठाईस, ये क्यूब को ले जाइएगा, क्यूब आएगा इस पर, तो ये बारह का क्यूब होता है ना, तो राइट आंसर इसका क्या हो जाएगा? सी, बारह। अगला है बहुलक निकालना है ना, बहुलक का भी फॉर्मूला होता है दोस्तों, टेंथ क्लास में आप लोगों ने पढ़ा होगा। इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा? बी होगा। देखिए फॉर्मूला एक बार बोल देते हैं, L plus F one minus F zero by two F one minus F zero minus two F into H होता है। अगला क्वेश्चन देखा जाए, एक समचतुर्भुज का क्षेत्रफल 240 सेंटीमीटर स्क्वायर है, एक विकर्ण 16 है तो दूसरा विकर्ण कितना होगा? समचतुर्भुज इसका क्षेत्रफल दे रखा है दोस्तों, ठीक है, 240। इसका क्षेत्रफल वैसे होता क्या है? एक बटा दो first diagonal into second diagonal, है ना, एक बटा दो गुने विकर्ण गुने विकर्ण होता है। तो यहाँ पे देखिए 240 दे रखा है बराबर एक बटा दो गुने सोलह गुने, समझिए कुछ नहीं यानी एक से, इसे काटी टू से एट टाइम्स में, एट से काटी थ्री टाइम्स में, यानी थर्टी। राइट आंसर बी हो जाएगा इसका। यदि दिए गए आंकड़ों में से पैंतीस हटा दिया जाए तो तीस, चौंतीस, पैंतीस, छत्तीस, सैंतीस, अड़तीस, उनचालीस, चालीस का माध्यिका कितना बढ़ जाएगा, यह बताना है। माध्यिका कितना बढ़ जाएगा, टोटल नंबर पहले काउंट करेंगे हम लोग, ठीक है ना, कितना, एक दो तीन चार पाँच छः सात और आठ, टोटल कितनी संख्या है, आठ है हमारे, है ना। तो हम माध्यिका निकालने के लिए क्या करते हैं दोस्तों, पहले जब हमारे सम संख्या आती है तो एन बाई टू लिखते हैं, ठीक, प्लस एक संख्या हटा दे रहे, एक घट जा रहा है तो N by two plus one करेंगे, यानी एट का था सीधे, तो यहाँ फोर प्लस यहाँ पे फोर वन फाइव, यानी कि नाइन आ रहा है। टोटल कितना पद आ रहा है, नौ है ना। मतलब चौथा और पांचवा पद को जोड़ेंगे दोस्तों तो उसे असेंडिंग ऑर्डर में पहले हमें इंक्रीज डालना होगा, तो असेंडिंग ऑर्डर में पहले से ही दे रखा है, तो हमारा जो चौथा और पांचवा पद आया है उसको डिवाइड करना है। चौथा पद कौन है, एक दो तीन चार, चौथा पद है सैंतीस, पांचवा छत्तीस और सैंतीस है, छत्तीस प्लस सैंतीस को ऐड करके टू से डिवाइड कीजिए, राइट आंसर जो आएगा वही आंसर होगा। इसका राइट आंसर क्या आ जाएगा, कितना इंक्रीज कर रहा है वो बताना है। तो इसमें टोटल जो इंक्रीज कर रहा है वो कर रहा है जीरो पॉइंट फाइव, तो इसका राइट आंसर डी हो जाएगा। छत्तीस से जीरो पॉइंट फाइव इंक्रीज कर रहा है, आप मल्टीप्लाई कीजिएगा तो आपको पता चलेगा। अगला देखिए, एक एक मशीन का अंकित मूल्य दिया है छः हज़ार आठ सौ तथा उस पर दस प्रतिशत छूट भी है। दुकानदार कुछ अतिरिक्त छूट देकर मशीन को बावन सौ दो रुपये में बेच देता है, तो अतिरिक्त छूट कितना प्रतिशत था यह बताना है। इसका राइट आंसर हो जाएगा, आपको बता दें पहले डी होगा। ठीक है दोस्तों, डी से सॉल्व कीजिएगा। कैसे सॉल्व करते हैं आइए एक बार हम देख भी लेते हैं। ठीक है, पहले तो अड़सठ सौ में दस परसेंट छूट देता है, यानी कितना देता है दोस्तों, वह बावन सौ दो रुपये में देता है। ठीक है, ये छूट दे करके, और जो ये छूट देता है ये टोटल हंड्रेड परसेंट पे देता है। टोटल जो आता है तो उसे एट्टी फाइव आएगा। ठीक है, कैलकुलेशन की उसमें से एट्टी फाइव को माइनस कीजिएगा सौ में से फिफ्टीन आएगा। आते हैं साइंस का। वायुमंडल, पृथ्वी की वायुमंडल में कार्बन गैस का मात्रा कितना है दोस्तों, है ना? कार्बन की मात्रा कितना है बताना है इसमें। कार्बन की मात्रा कितनी है इसमें, कार्बन की मात्रा आपको बता दें दोस्तों बी है, zero point zero three percent है। सबसे ज़्यादा किसका है, नाइट्रोजन का, कितना है सेवेंटी एट पॉइंट एट है। उसके बाद आता है ऑक्सीजन का, कितना है दोस्तों ट्वेंटी पॉइंट नाइन फाइव है ऑक्सीजन का, है ना। आर्गन का कितना है जीरो पॉइंट नाइन थ्री है आर्गन का। उसके बाद आता है कार्बन डाइऑक्साइड का जीरो पॉइंट जीरो थ्री परसेंट। अगला देखते हैं हम, इसमें से कौन सबसे सक्रिय धातु है। सबसे सक्रिय धातु आपको बताना है, लोहा सबसे सक्रिय धातु है। वैसे सबसे ज़्यादा देखा जाए तो पोटेशियम है, उसके बाद sodium, calcium, magnesium, aluminium, zinc, iron, hydrogen, copper, mercury, silver, gold ऐसे आता है। ठीक है दोस्तों, टंगस्टन कितनी डिग्री पर पिघलता है, टंगस्टन जो है कितना डिग्री पर पिघलता है, तो हाई इसका टेम्परेचर होता है, इसलिए यह चौंतीस सौ बाईस डिग्री पर पिघलता है। टंगस्टन बाईस, चौंतीस सौ बाईस डिग्री ताप पर ही पिघलता है। यह विद्युत बल्ब का फिलामेंट टंगस्टन धातु का ही बना होता है। टंगस्टन धातु का विशिष्ट प्रतिरोध जो है वो निम्न एवं उच्च गलनांक होता है।
रिक्तिका को क्या है, रिक्तिका को घेरने वाली झिल्ली क्या कहलाती है? रिक्तिका को घेरने वाली झिल्ली कहलाती है टोनोप्लास्ट, टोनोप्लास्ट कहलाती है। अगले दिन, निम्नलिखित में से कौन सा मानव का उद्भव स्थान है? उद्भव स्थान कौन सा है? अफ्रीका। राइट आंसर है ऑप्शन बी है अफ्रीका। अगला देखिए, एम और फोर एम द्रव्यमान के दो वस्तुएं समान गतिज ऊर्जा से चलायमान हो तो उसके वेग का अनुपात क्या होगा? उसके वेग का अनुपात होगा two is to one. Right answer A हो जाएगा। Half of M V square आपको पता है दोस्तों ये फार्मूला, इसे आप सॉल्व कीजिएगा तो बन जाएगा। अगला देखिए, एक बालक अपने घर से पूरब दिशा में सौ मीटर की दूरी पचास सेकेंड में तय करता है, अपना दिशा बदल लेता है और पुनः सौ मीटर की दूरी पचास सेकेंड में तय करके वापस घर लौट आता है। तो बालक द्वारा औसत वेग कितना होगा यह बताना है। राइट आंसर क्या हो जाएगा दोस्तों? दो मीटर पर सेकेंड हो जाएगा, है ना। राइट आंसर क्या हो जाएगा? दो मीटर पर सेकेंड, क्योंकि डिस्टेंस जो पहला है प्लस डिस्टेंस दूसरा कीजिए, जो टाइम पहला लगा है प्लस टाइम दूसरा कीजिए, इससे आपका एवरेज निकल जाएगा। अगला देखिए, पत्ती के पत्ती के किनारे के साथ पानी की बूंद के रूप में निकलना क्या कहलाता है? जो पत्ती के किनारे पे जो पानी का बूंद निकलता है उसे क्या कहते हैं? उसे कहते हैं हम लोग गुटेशन, है ना। तो राइट आंसर इसका डी हो जाएगा, गुटेशन। अगला देखिए, लाइम जल। लाइम जल क्या है इसके बारे में देखिए। लाइम जल सी ए ओ एच का whole twice, right answer A हो जाएगा। लाइम जल कहलाता है। फिफ्टी फोर का ए है। बुझा हुआ चूना किसे बोलेंगे दोस्तों? बुझा हुआ चूना इसी को बोलेंगे, सी ए ओ एच का होल टू, बुझा हुआ चूना, ठीक है। विक्टर विटेकर ने वर्गीकरण के लिए कितने मापदंडों का उपयोग किया था? विटेकर ने वर्गीकरण के लिए कितने मापदंडों का उपयोग किया था? पांच। और वो पांच कौन कौन है दोस्तों? तो एक बार आपको बता दें। पहला जो है मोनेरा है, मतलब यूकैरियोटिक और आर्किक। दूसरा है प्रोटिस्टा, तीसरा है फंजाई, चौथा है प्लांटी और पांचवा है एनिमेलिया। अगला देखिए, सोनार एक ऐसी युक्ति है जिससे उपयोग किया जाता है। क्या उपयोग किया जाता है दोस्तों? प्राध्वनि तरंगों को, प्राध्वनि तरंगों को। जैल मिश्रण क्या है? जैल मिश्रण क्या है दोस्तों? जैल मिश्रण द्रव तथा ठोस का है जैल मिश्रण। तो राइट आंसर डी होगा इसका। वह कौन सा रंग है जिसका उपयोग खतरे के सिग्नल में उपयोग किया जाता है? यह कौन सा रंग होता है दोस्तों? लाल होता है। राइट आंसर इसका डी हो जाएगा। लाल रंग का उपयोग खतरे के सिग्नल में होता है। लाल रंग का तरंग दैर्ध्य जो होता है सबसे हाई होता है, सबसे ज़्यादा होता है ना। लाल रंग का परिकिरण सबसे क्या होता है? सबसे कम होता है। लाल रंग का तरंग दैर्ध्य ज़्यादा लेकिन प्रकीर्णन सबसे कम होता है।
अगला क्वेश्चन देखते हैं हम लोग। तीन प्रतिरोध दिया हुआ है ना, यहाँ पे देखिए ए बी सी से इंडिकेशन दिया गया है, क्रम में जोड़ा गया है, ठीक। तो ए तथा बी के सिरे के बीच समतुल्य प्रतिरोध बताना, ए और बी के बीच में, यही बता रहे हैं दोस्तों। इसका राइट आंसर क्या होगा, इसे सॉल्व कीजिएगा। श्रेणी क्रम में जुड़ा हुआ है तो पता ही है कैसे जुटेगा, सबको ऐड करना होता है, फिर प्लस हमें वन बाई आर भी करके निकालना होगा। तो इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा, थर्टी टू ओम आएगा, है ना, सी आएगा इसका आंसर। सभी के स्वरूपों की एक सामान्य विशेषता होती है, वो कौन सी विशेषताएं हैं? सिर, सभी में सिरे होंगे, है ना, तो राइट आंसर सी हो जाएगा इसका। अगला देखिए, जियोट्रोपिज्म पौधे की किसके प्रति प्रतिक्रिया है? किसके प्रति प्रतिक्रिया है? गुरुत्वाकर्षण बल के प्रति प्रतिक्रिया है। जियोट्रो-, जियोट्रोपिज्म पौधा, जियोट्रोपिज्म पौधा। अगला है, कुंडलकुलम नाभिकीय ऊर्जा केंद्र भारत के किस राज्य में है? किस राज्य में है? तमिलनाडु में है। एथेनोइक अम्ल का जलीय विलयन क्या कहलाता है? सिरका कहलाता है। राइट आंसर बी है, सिरका कहलाता है। एसिटिक अम्ल का वैसे एसिटिक अम्ल जो होता है उसका सूत्र क्या होता है दोस्तों? तो आप जान लीजिए C H three C triple O H होता है ना, ये राइट आंसर है। राइट आंसर ऐसे ही इसका बी होगा, सिरका। अगला देखिए, M S M A C S one four zero seven जो एक अधिक उपज देने वाली कीट की मुक्त प्रजाति है, यह किसकी है दोस्तों? सोयाबीन की है। तो राइट आंसर इसका बी हो जाएगा, सोयाबीन। बहुत सारे ऐसे ही नाम है सोयाबीन का। वाष्पीकरण की प्रक्रिया के कारण वस्तुएं क्या होती है? वाष्पीकरण के कारण वस्तुएं जो होती है ठंडा हो जाती है। राइट आंसर ये हो जाएगा। अगला आता है सोशल साइंस। अल्लूरी सीताराम राजू कौन थे? आपने फिल्म देखा ही होगा दोस्तों, आर आर आर, यह मूवी जिन्होंने देखा होगा इसका राइट आंसर जरूर बता पाएंगे या फिर पढ़े होंगे तो। तो यह क्या थे दोस्तों? आंध्र प्रदेश के आदिवासी नेता थे, ठीक है। तो राइट आंसर बी हो जाएगा। जी सेवेंटी सेवन की स्थापना कब की गई थी? जी सेवेंटी सेवन की स्थापना कब हुआ था? उन्नीस सौ चौंसठ ईस्वी में हुआ था, है ना, उन्नीस सौ चौंसठ ईस्वी में। अगला है, निम्नलिखित में से कौन सा एक खाद्य फसल नहीं है? कौन नहीं है फसल? गेहूं है, मक्का है, चावल है, कपास नहीं है। तो राइट आंसर सी हो जाएगा, सिक्सटी एट का सी। अगला देखिए, निम्नलिखित में से कौन सा भारत के लिए सबसे कौन सा कथन सही है? भारत के लिए कौन सा? यहाँ धर्म की प्रधानता है, यहाँ धार्मिक स्वतंत्रता का अभाव है, यहाँ धर्म निरपेक्षता का सिद्धांत है, यहाँ धार्मिक सौहार्द का अभाव है। इसका राइट आंसर क्या होगा? यहाँ धर्म निरपेक्षता का सिद्धांत है, यह सही कथन है।
अगला है 2011 की जनगणना के अनुसार बिहार के प्रति वर्ग किलोमीटर जनसंख्या का घनत्व कितना है? यानी एक किलोमीटर के अंदर में व्यक्ति कितना रहते हैं? तो रहते हैं दोस्तों ग्यारह सौ छः व्यक्ति रहते हैं। जनसंख्या कम, सबसे अधिक कम जनसंख्या भारत के किस राज्य में है? सिक्किम में है। पंचायत राज का वर्णन संविधान के किस अनुच्छेद में मिलता है? यह मिलता है अनुच्छेद चालीस में मिलता है, आर्टिकल फोर्टी में मिलता है। भारत भारत में ईस्ट इंडिया कंपनी का स्थापना कब होती है? ईस्ट इंडिया कंपनी की स्थापना सोलह सौ ईस्वी में होती है ना। राइट आंसर इसका ये हो जाएगा सोलह सौ ईस्वी, सोलह सौ ईस्वी में, ठीक। अगला देखिए, गंडक नदी को नेपाल में किस नाम से जाना जाता है? नेपाल में इसे नारायणी नाम से जाना जाता है, गंडक नदी को। अगला देखिए, भोपाल त्रासदी में कौन सा गैस रिसा हुआ था? मिथाइल आइसोसाइनाइड हुआ था। तो राइट आंसर इसका डी हो जाएगा, मिथाइल आइसोसाइनाइड। तीन दिसंबर उन्नीस सौ चौरासी को यह घटित हुआ था। अगला है, सर्वोच्च न्यायालय में न्यायाधीशों की कुल स्वीकृति संख्या अभी वर्तमान में कितनी है? चौंतीस है दोस्तों, ठीक है। राइट आंसर इसका सी हो जाएगा चौंतीस। राणा प्रताप सागर बांध कहाँ स्थित है? राणा प्रताप सागर बांध ये नाम से ही है, राणा प्रताप, राजस्थान। तो राइट आंसर सी ए है। संविधान की धारा इक्कीस का संबंध किससे है? धारा इक्कीस जो है वन्य जीव तथा प्राकृतिक संसाधनों के संरक्षण के बारे में है। तो राइट आंसर बी है। पहली संथली संथाली जिसने अंग्रेजों पर हथियार उठाया था वह कौन थे? वह थे तिलका मांझी थे। तो राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी तिलका मांझी। लक्ष्मी सागर झील कहाँ स्थित है? लक्ष्मी सागर झील जो है कहाँ पे है दोस्तों? दरभंगा में है। यह बहुत इंपॉर्टेंट है, दरभंगा में। कुशेश्वर झील कहाँ पे है? दरभंगा में ही है। कुशेश्वर झील दरभंगा में है। कांवर झील बेगूसराय, अनुपम झील कैमूर, बैराल झील या फिर कहिए सलीम अली झील वैशाली में, ठीक है। गोगाबिल कटिहार में है, ठीक। अगला ये भूमि जो एक या एक से कम कृषि वर्ष के लिए खेती के बिना छोड़ दी जाती है तो उसे किस रूप में जाना जाता है? यानी जैसे एक एक वर्ष के लिए छोड़ दिया जाता है, इस खेत को किस नाम से जाना जाता है? तो इस खेत को जाना जाता है वर्तमान परती, मतलब वर्तमान में पड़ती है, फिर नेक्स्ट ईयर में खेती होगी। अगला आता है, आधुनिक युग में प्रत्यक्ष लोकतंत्र कहाँ है? कहाँ पे है? स्विट्जरलैंड में है। तो राइट आंसर डी है। जारू जेलेस्की, जारू जेलेस्की किस देश के राष्ट्रपति थे? किस देश के राष्ट्रपति थे? तो यह राष्ट्रपति थे पोलैंड के। राइट आंसर बी है। राष्ट्र संघ किसी संधि के द्वारा बनाया गया है? राष्ट्र संघ किस संधि के द्वारा बनाया गया था? यह बनाया गया वर्साय की संधि। वर्साय की संधि कब हुआ था दोस्तों? तो राष्ट्र संघ की स्थापना पहले जान लीजिए 1920 में होती है, ठीक है। राष्ट्र संघ की स्थापना 1920 में होती है। राष्ट्र संघ का उल्लेख जो है 28 जून 1919 की वायसराय की संधि में हुई थी।
वायसराय की संधि जर्मनी के साथ किया गया था। किसके साथ? जर्मनी के साथ किया गया था। अगला है वर्ष 1948 में जर्मन की मुद्रा का क्या नाम था? जर्मन की मुद्रा का नाम क्या था? इस जर्मन की मुद्रा नाम, नाम था डायचे मार्क। तो राइट आंसर सी है डायचे मार्क, है ना। तो राइट आंसर सी हो गया। अब आते हैं हम लोग दोस्तों रीजनिंग को भी कवर कर लेते हैं। रीजनिंग का यहाँ पे दिया हुआ दोस्तों फादर, कौन सा अक्षर उसी स्थान पर आएगा जिसमें वर्णमाला क्रम में रहता है, यह बताना है। इसका राइट आंसर डी हो जाएगा। आप इसे सॉल्व कीजिएगा। ए बी सी डी पता है दोस्तों, इसे पढ़ के आप निकाल सकते हैं। दी गई आकृति की त्रिभुज की संख्या फाइंड करना है, इसमें तो आप काउंट कर सकते हैं। इसका राइट आंसर ऐसे बताया दोस्तों, इसका राइट आंसर बी होगा, डी होगा, बारह होगा टोटल। अगला क्वेश्चन देखिए क्या है, बाघ, जंगली जानवर और गाय के बीच संबंध आकृति बनाना है। वेन डायग्राम कौन होगा? सी बनेगा, ठीक, राइट आंसर सी होगा इसका। अगला देखिए, दिए गए प्रश्न में वो खाली स्थान पे बताना है कि क्या होगा यहाँ पे, तो इसे आप बना सकते हैं दोस्तों। ये देखिए डी को यहाँ ले गया, फिर आर को यहाँ, ए को यहाँ, इसी से बना दिया दोस्तों, ठीक है। तो आप भी टी को लास्ट में उठा के लीजिए, तो ऐसे राइट आंसर इसका क्या हो जाएगा, बी हो जाएगा, पार्ट होगा। अगला देखिए, श्रृंखला दिया है, आगे आने वाली कौन सी संख्या होगी, दो चार छः आठ दस बारह होगी, यानी राइट आंसर डी है। अगला है, दिए गए विकल्प लुप्त को पहचानना है, इसे आप खुद सॉल्व कीजिएगा दोस्तों। लुप्त को सॉल्व करना है इसमें नाइन्टी वन का, तो यहाँ पे देखते हैं थ्री टाइम्स में, ये भी थ्री टाइम्स, ये भी थ्री टाइम्स में काउंट करना होगा ना। ट्वेल्व थ्री जा थर्टी सिक्स, नाइन फाइव जा फोर्टी फाइव, तो फिफ्टीन सेवन जा one hundred five, right answer इसका सी हो जाएगा। अगला देखिए, ये सिटिंग अरेंजमेंट है दोस्तों, इसका आंसर सीधे बताते हैं आपको हम। राइट आंसर हो जाएगा ई होगा, ठीक है, राइट आंसर डी है इसका। अगला देखते हैं, अगला राइट आंसर इसका क्या हो जाएगा, अगला का हो जाएगा बुधवार, ठीक, बुधवार होगा, राइट आंसर बी होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, यहाँ पे खाली स्थान पे क्या आएगा, खाली स्थान पे क्या आने वाला है दोस्तों, ये आएगा वाई एल जेड, तो राइट आंसर डी हो जाएगा इसका। जीपी दिया हुआ है ना, जीपी दिया है दोस्तों, जीपी में बताना है कितने पद हैं, टोटल पद कितने हैं इसमें बताना है आपको। तो इसमें जीपी में आपको पहले ए फाइंड करना होता है, आर फाइंड करना होता है ना। तो ए क्या है दोस्तों हमारा, ए तो थ्री है स्टार्टिंग, मतलब ए इक्वल टू थ्री, और आर बराबर होता है क्या, जो दूसरा नंबर पे है बाई तीन, पहला दूसरे पे छः है, पहला पे तीन, डिवाइड करते हैं तो हर टाइम दो ही आएगा, है ना। तो हमारा आर भी निकल गया और ए भी निकल गया। तो ऐसे राइट आंसर हम लोग क्या कहेंगे दोस्तों, इसका राइट आंसर बी होगा, है ना। राइट आंसर क्या होगा, ऐसे इसका फॉर्मूला होता है, आपको बता दें, A R A R N minus one Is equal three eighty four दिया हुआ है, यहाँ से आप निकाल सकते हैं। ए का वैल्यू आपको थ्री बता दिया, आर का वैल्यू टू बता दिया, एन का वैल्यू निकालना है, एट आएगा, ठीक है। अब आते हैं हिंदी, बहुत ही इंपॉर्टेंट हिंदी देखिए। मंद हसी मुखचंद जुन्हाई में अलंकार कौन सा है दोस्तों, है ना। अलंकार यह बहुत ही इंपॉर्टेंट है अलंकार चैप्टर, इसे तो आप पढ़ के ही जाइएगा दोस्तों, अति महत्वपूर्ण। मंद जो है यह हसी मुखचंद जुन्हाई में कौन सा अलंकार है, तो आपको बता दें रूपक अलंकार। रूपक अलंकार का एक बार डिफिनीशन सुन लीजिए दोस्तों, जहां पर उपमेय और उपमान में कोई अंतर न दिखाई दे वहां रूपक अलंकार होता है, ठीक है। रूपक अलंकार समझ गए दोस्तों। अगला देखिए, जो भाव केवल अल्पकाल तक संचरण करके चले जाते हैं उन्हें कौन सा भाव कहा जाता है, उन्हें कौन सा भाव कहेंगे हम लोग, संचारी भाव कहेंगे ना। तो राइट आंसर क्या हो जाएगा, ए हो जाएगा ऑप्शन, संचारी भाव। जो भाव केवल अल्पकाल तक संचरण करते रह चले जाते हैं उन्हें संचारी भाव कहते हैं। अस्थायी भाव किसे कहते हैं, सहदर्य के हृदय में जो भाव अस्थायी रूप से निवास करते हैं उसे अस्थायी अनुभव किसे कहते हैं। तो आश्रय की बाह्य शारीरिक चेष्टा अनुभव कहलाती है। विभाव क्या कहलाता है, अस्थायी भाव को जागृत करने वाले कारक विभाव कहलाते हैं। अगला देखिए, यज्ञशाला में कौन सा समास है, तो यज्ञशाला में कौन सी समास है बताइए दोस्तों, यज्ञशाला में कौन सी समास है, इसमें समास है तत्पुरुष। तो राइट आंसर इसका सी होगा, तत्पुरुष, है ना। अगला देखिए, रहीमन पानी राखिए बिन पानी सब सुन, पानी गए न उबरे मोती मानिस चुन। उक्ति में कौन सा अलंकार है, इसमें कौन सा अलंकार है दोस्तों, इसमें श्लेष अलंकार है ना। श्लेष अलंकार, श्लेष अलंकार उसे कहते हैं जहां पानी का, यहाँ पे देख रहे हैं दोस्तों, पानी का हर समय अर्थ बदल रहा है, इसलिए बार बार शब्द आता है, लेकिन वो हर अर्थ, हर शब्द जो पानी बार बार रिपीट हुआ है, इस पानी का हर, हर शब्द में इसका अर्थ बदल गया है, इसीलिए इसको श्लेष अलंकार कहेंगे, है ना। यमक अलंकार किसे कहेंगे, एक बार सुन लीजिए। जब एक ही शब्द ज़्यादा बार प्रयोग हो पर हर बार अर्थ अलग अलग आए, वहां पर यमक अलंकार लगता है। तो राइट आंसर इसका क्या हो जाएगा दोस्तों, श्लेष, है ना। अगला देखिए, समास कितने प्रकार के होते हैं, समास जो होते हैं कितने प्रकार के होते हैं, छह प्रकार के होते हैं, ठीक है। समास कौन कौन होता है, अव्ययी भाव, तत्पुरुष, कर्मधारय, द्विगु, द्वंद्व, बहुव्रीहि, ठीक है। अगला देखिए, निम्नलिखित में से किस पंक्ति में ओज नामक काव्य गुण है, ओज नामक काव्य गुण देखिए कैसे पता करेंगे इसका, तो राइट आंसर इसका तो ए है, अरावली श्रृंगसा समुत समुन्त सिर किसका इसमें बताना है जिसका वाक्य सुनने या पढ़ने से चित्त उत्तेजित हो वहाँ ओज गुण होता है, है ना। तो राइट आंसर इसका क्या हो जाएगा? ये होगा। शब्दों के सार्थक मेल को क्या कहते हैं? शब्दों के सार्थक मेल को वाक्य कहते हैं। तो राइट आंसर ए हो जाएगा, वाक्य। जिन वर्णों का उच्चारण में ह्रस्व वर्ण से दूना समय लगे वह कौन सा स्वर कहलाएगा? गुरु कहलाएगा। तो राइट आंसर सी हो जाएगा इसका। अगला देखिए, वाक्य में उस भाग को जिसमें एक से अधिक पद परस्पर संबंध होकर अर्थ देते हैं किंतु पूरा अर्थ नहीं देते हैं, क्या कहलाते हैं? यह कहलाते हैं पदबंध कहलाते हैं, है ना, पदबंध कहलाते हैं। अगला देखते हैं, कवित, कवित वर्णित छंद में कुल कितने वर्ण आते हैं? कवित वर्णित छंद में कुल कितने वर्ण आते हैं? इसमें कुल इकतीस वर्ण आते हैं। तो राइट आंसर डी हो जाएगा। निम्नलिखित में से कौन सा वाक्य शुद्ध है? कौन सा वाक्य शुद्ध है? तो पुलाव बहुत लाजीज है, यह वाक्य जो है शुद्ध है। पंचम शब्द का संधि विच्छेद करना है, इसका क्या होगा संधि विच्छेद? पम जोड़ चम। तो राइट आंसर बी हो जाएगा इसका। सिंधु सेज पर धरावधु अब तनिक संकुचित बैठी सी, इसमें कौन सी शक्ति है? इसमें कौन सी शब्द शक्ति है? कौन सी शब्द शक्ति? व्यंजना है, है ना। और व्यंजना अब किसे कहते हैं दोस्तों? तो एक बार सुन लीजिए, जिस शब्द शक्ति के द्वारा मुखार्थ, मुख्यार्थ या लक्ष्यार्थ से अलग तीसरे का अर्थ प्रकाशित हो उसे व्यंजना शब्द शक्ति कहते हैं। अगला देखिए, लक्षणा भी होता है दोस्तों, ठीक है ना। लक्षणा का भी बता दे, शब्द, शब्द वही, शब्द ही वह शक्ति है जिससे उसका अभिप्राय सूचित होता है, उसे लक्षणा कहते हैं। अभिधा शब्द शक्ति का पहला प्रकार है जो शब्दों के शब्दकोशीय अर्थ का बोध कराती है, अभिधा। अगला देखिए, बहुत काली सिल जरा से लाल केसर से की जैसी धूल गई हो, इस पंक्ति में कौन सा अलंकार है? इस पंक्ति में उत्प्रेक्षा अलंकार है। उत्प्रेक्षा अलंकार किसे कहेंगे? जहां उपमेय और उपमान होने की संभावना या कल्पना की जाती है, है ना। यमक को आपको तो बता ही दिए, किसी काव्य का, किसी काव्य का सौंदर्य बढ़ाने के लिए एक शब्द की बार बार आवृत्ति होती है यमक अलंकार में, है ना। विभावना अलंकार जहाँ पर कारण के न होते हुए भी कार्य हुआ किया जाना है उसे विभावना अलंकार कहते हैं। अगला देखिए, के के कारण रवि बोला जनु टूटे मो-, मोतिहन के माला, अलंकार बताना है इसमें कौन सी अलंकार है? उत्प्रेक्षा ही अलंकार है। तो राइट आंसर इसका बी होगा।
अगला देखिए, उद्देश्य के विषय में जो कुछ कहा जाए उसे कहते हैं, उसे क्या कहते हैं? विधेय कहते हैं ना। तो राइट आंसर इसका सी हो जाएगा, विधेय। अगला देखते हैं, यह अथ यह अथाह पानी रखता है, यह सूखा सा गोत्र, इस पंक्ति में कौन सा अलंकार है? इस पंक्ति में विरोधाभास अलंकार है। तो राइट आंसर इसका सी हो जाएगा। किस वाच्य में असमर्थता और निषेधार्थ का बोध होता है? किसमें होता है? भाववाच्य में होता है। तो राइट आंसर बी हो जाएगा, भाववाच्य। भाववाच्य, कृतवाच्य, है ना, कर्मवाच्य, ये सब वाच्य होता है दोस्तों। अगला देखिए, शब्द शक्ति के कितने भेद होते हैं? शब्द शक्ति के तीन भेद होते हैं। इनमें कौन सा वाक्य अशुद्ध है, है ना, कौन सा है अशुद्ध? खरगोश को काटकर गाजर खिलाओ ना, ये गलत होगा। खरगोश को गाजर काटकर खिलाओ ये होगा ना, तो राइट आंसर इसका सी हो जाएगा। अगला है, रूपक ढूंढना है हमें, है ना, रूपक को ढूंढना है। तो रूपक क्या हो जाएगा दोस्तों इसमें? इसका राइट आंसर होगा बी, शिशु मुख पर घूंघट डाले आंचल की दीप छिपाए। राइट आंसर बी हो जाएगा यहाँ पे, रूपक अलंकार। अगला देखिए, कवि का स्त्रीलिंग रूप क्या होगा? कवयित्री होगा। राइट आंसर इसका बी हो जाएगा, कवयित्री। कोसों दूर भागना का मुहावरा क्या होगा दोस्तों? कोसों दूर भागना मतलब क्या हो जाएगा? इसका हो जाएगा बहुत अलग रहना, सी हो जाएगा। रोटी कमाना का मुहावरा क्या होता है? जीव को पार्जन करना, राइट आंसर ये हो जाएगा। अगला देखिए, यहाँ पे गद्यांश पढ़कर उत्तर देना है। भारत माता को हम नमन करते हैं। उत्तर में हिमालय इसका प्रहर प्रहरी है, दक्षिण में हिंद महासागर इसके चरण पकड़ता है, पश्चिम में कच्छ की खाड़ी और पूरब में बांग्लादेश। गंगा, यमुना, नर्मदा, ताप्ती, कृष्णा, गोदावरी, ब्रह्मपुत्र आदि नदियां भारत के मैदानी क्षेत्रों की शोभा बढ़ाती है। खेतों में लहराती फसलें और बागों में फलों की बहार भारत माता का उपहार है। प्रत्येक धर्म की व्यक्ति भारत माँ का सपूत है, सबकी प्रिय है भारत माता। प्रत्येक शब्द में कौन सा उपसर्ग है दोस्तों? कौन सा उपसर्ग है? प्रति है, प्रति जोड़ एक, प्रत्येक। तो राइट आंसर इसका बी है। इसे हम लोगों ने ये तीसरा भी प्रीवियस ईयर करा दिया। अब जो होगा दोस्तों वो सेट प्रैक्टिस रहेगा, ठीक है। तो अपने दोस्तों में इसे ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिएगा। फिर मिलते हैं हम लोग नेक्स्ट।